से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, जीएसटी हमारे देश में आया था 2017 में और जीएसटी जब आया था उससे पहले बहुत कंसल्टेशन चली थी सेंटर और स्टेट्स के बीच। स्टेट गवर्नमेंट्स के ना काफ़ी सारे कंसर्न्स थे कि जीएसटी के आने के बाद हमारी तो पावर चली जाएगी, अपना टैक्स इंक्रीज करने की, डिक्रीज करने की, जैसे सेल्स टैक्स हुआ करता था स्टेट्स के पास, तो तब तो स्टेट गवर्नमेंट्स अपनी मर्जी से tax, sales tax, VAT increase कर दिया, डिक्रीज कर दिया, लेकिन जीएसटी आने के बाद अब वो नहीं कर सकते ना अपनी मर्जी से। स्टेट्स को यह भी डर लग रहा था जीएसटी के आने से पहले कहीं ऐसा ना हो कि जीएसटी के आने के बाद हमारा रेवेन्यू जो है वो कम हो जाए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने भरोसा दिलाया था जीएसटी आने से पहले स्टेट गवर्नमेंट्स को, पहली चीज हम ना हम रेवेन्यू न्यूट्रलिटी रेट लेवी करेंगे, मतलब कि जीएसटी आने से पहले जितना आपका टैक्स रेवेन्यू आता है ना उतना ही आपका टैक्स रेवेन्यू रहे, कम ना हो, उस प्रकार से हम जीएसटी लेवी करेंगे, हमारी जीएसटी रेट उस प्रकार की होगी। रेवेन्यू न्यूट्रलिटी रेट का कंसेप्ट आपको पता होगा कि टैक्स रेट इतना हो कि जीएसटी से पहले स्टेट्स को जितना रेवेन्यू मिलता था ना उतना ही रेवेन्यू मिले, रेवेन्यू कम ना हो। स्टेट्स को, स्टेट्स ने फिर ये बोला, अरे भैया रेट तो चलो लगा दिया, फिर भी हमें घाटा हो गया तो क्या करेंगे? तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट्स को बोला, यार तुम कितना डरते हो, चलो कोई बात नहीं, अभी भी आपका डर है तो एक काम ये करते हैं, जीएसटी आने के बाद पांच सालों तक आपको जो भी रेवेन्यू का नुकसान हुआ ना उसकी भरपाई सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, मतलब इसके लिए एक अलग से सेस भी लगाया गया था, कंपनसेटरी सेस। यहां पर देखो, tobacco products, automobile, coal, solid fuel, aerated waters, pan masala, इन प्रोडक्ट्स पर जीएसटी कंपनसेशन सेस लगाया गया था और इससे जो रेवेन्यू प्राप्त हुआ उस रेवेन्यू की सहायता से स्टेट्स को अगर रेवेन्यू लॉस हुआ तो उसकी भरपाई की गई। स्टेट्स ने इसके बाद बोला, ठीक है भैया, डरपोक कह लो बेशक, पैसा जरूर लेना है हमें, तो आप हमें एक बात और बताओ, आप जो ये पांच सालों तक अगर हमारे रेवेन्यू में कमी रह गई उसकी भरपाई करोगे तो एक चीज आप ये भी सोचिए ना, तो रेवेन्यू तो हर साल इंक्रीज होता है। अगर मान लीजिए रेवेन्यू कांस्टेंट थोड़ी ना होता है, 2019 में मान लीजिए 100 करोड़ रेवेन्यू प्राप्त हुआ गवर्नमेंट को, 2020 में 120 करोड़, 2021 में 140 करोड़। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा हाँ हम भी मानते हैं रेवेन्यू आपका बढ़ता जाएगा, तो एक काम करते हैं 2015 को बेस बना लेते हैं, 2015-16 को बेस बना लेते हैं और ये एज्यूम कर लेते हैं कि आपका रेवेन्यू हर साल 14% इंक्रीज होगा।
तो मान लीजिए 2017 में 100 करोड़ था तो 2018 में होगा 114 करोड़, फिर 2000 नेक्स्ट ईयर में होगा 114 करोड़ का फर्दर 14 परसेंट और ऐड कर दीजिए। तो इस प्रकार से हर साल 14 परसेंट रेवेन्यू आपका इंक्रीज होगा, हम ये मान लेते हैं। और अगर उतना रेवेन्यू आपको जीएसटी से नहीं मिला तो उसकी भरपाई इस फंड से हो जाएगी, जीएसटी कंपनसेशन फंड से, जिसके लिए अलग से सेस भी लगाया था। स्टेट्स ने कहा ठीक है, फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर जीएसटी ले आते हैं। तो इस प्रकार से जीएसटी आ गया। पहले दो सालों में देखो स्टेट्स को थोड़ा घाटा हुआ। क्यों? जीएसटी जब नया नया आया था, आपको भी पता है, लोग फर्जी इनवॉइस बनवा के सिस्टम का फायदा उठा रहे थे। सरकारी जो कर्मचारी हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, उनको भी इतना ज्ञान नहीं था कि क्या करना है। बार बार सरकार ऑर्डर जारी कर रही थी, सिस्टम कॉम्प्लेक्स था, रिपोर्ट फाइल करने में दिक्कत आ रही थी, शुरू में बहुत दिक्कतें आई थी। तो इसलिए स्टेट स्टेट्स को रेवेन्यू का नुकसान हुआ। लेकिन रेवेन्यू के नुकसान के लिए तो एक फंड बनाया था और सेस भी लगाया था जिसके लिए जीएसटी कंपनसेशन सेस। तो इस फंड में ना शुरू में तो रेवेन्यू ठीक ठाक था, बल्कि ज्यादा था, ठीक भी क्या था, ज्यादा था। सेस से जितना रेवेन्यू आया ना, उससे आसानी से स्टेट्स को जो लॉस हुआ उसकी भरपाई की जा सकी, बल्कि कुछ रेवेन्यू तो बच भी गया। लेकिन 2018-19 में यानी नेक्स्ट ईयर जो सेस से रेवेन्यू प्राप्त हुआ वो थोड़ा कम पड़ गया। कोई बात नहीं, कम पड़ गया, पिछले दो सालों में तो रेवेन्यू ज्यादा मिला था ना, तो पिछले दो सालों में रेवेन्यू थोड़ा ज्यादा मिला था, उसकी सहायता से स्टेट्स को जो लॉस हुआ उसकी भरपाई हो गई आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दिक्कत आई नेक्स्ट ईयर। नेक्स्ट ईयर आ गया कोरोना। अब देखो कोरोना जब आ गया तो स्टेट्स को रेवेन्यू का नुकसान हुआ। अब स्टेट्स तो कह रहे हैं कि आपने हमें वादा किया था रेवेन्यू का नुकसान होगा तो आप हमें भरपाई करेंगे कैसे भी करके। सेंट्रल गवर्नमेंट का यह तर्क है, अरे भैया अगर जीएसटी ना भी आता तो भी तो आपको कम रेवेन्यू प्राप्त होता ना, लॉकडाउन लग गया था। आप ये भी तो देखिए ना, अगर जीएसटी ना आता तो आपको वेट पुराने जो टैक्स हैं उससे भी आपको कम रेवेन्यू प्राप्त होता, ये आप सोचते नहीं हो। लेकिन स्टेट्स कहते हैं नहीं, आपने वादा किया था, हमें देना है तो देना है, आप दीजिए। जो कंपनसेशन फंड के लिए सेस लगाया था उस फंड में पैसे थे पैंसठ हजार करोड़ और स्टेट्स को घाटा हुआ तीन लाख करोड़ का। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या दिए? सेंट्रल गवर्नमेंट ने पैंसठ हजार करोड़ तो दे दिए जो फंड में पड़े थे, बाकी रह गए दो लाख पैंतीस हजार करोड़। अब इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने थोड़ा जुगाड़ लगाया। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि इसमें से 1.1 लाख करोड़ जो है वो आप लोन ले सकते हो आरबीआई से अंडर ए स्पेशल विंडो, और जो जो इसका इंटरेस्ट एंड रीपेमेंट है ना वो फर्दर अगर यानी आने वाले सालों में जो कंपनसेशन वाला फंड है ना उससे आपके इंटरेस्ट और रीपेमेंट की भरपाई कर दी जाएगी, ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला।
लेकिन देखो इस पूरे एपिसोड की वजह से ना सेंटर और स्टेट्स के बीच में तलखी आ गई। तलखी मतलब ट्रस्ट बहुत कम हो गया। स्टेट्स को लगा कि यार सेंट्रल गवर्नमेंट तो अपने वादे पर खरा नहीं उतर रही है, बोला था कि पांच साल तक हम भरपाई करेंगे जो भी रेवेन्यू का नुकसान होगा, अब आप रेवेन्यू की भरपाई कर नहीं रहे हो, कोविड आ गया इसलिए। सेंट्रल गवर्नमेंट का तर्क भी अपनी जगह सही है, वो बोलते हैं कि अरे यार कोरोना आ गया, हम क्या करें, तीन लाख करोड़ थोड़ी है हमारे पास में, कंपनसेशन वाले फंड में सिर्फ पैंसठ हजार करोड़ हैं और हमें भी तो रेवेन्यू का नुकसान हुआ है ना। मतलब पॉइंट साफ है, दोनों के बीच में ना खटास आ गई। तो राइटर सजेस्ट करते हैं, देखो ये पांच साल की जो स्कीम थी ना स्टेट्स की नुकसान की भरपाई करने की, अगर रेवेन्यू में लॉस होता है, ये ना जून दो हज़ार बाईस तक है। एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को जीएसटी आया था तो जून दो हज़ार बाईस तक है। इस स्कीम को ना पांच और सालों तक एक्सटेंड कर दे सेंट्रल गवर्नमेंट। इससे फायदा ये होगा, एक तो देखो स्टेट्स और सेंटर के बीच में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म देखने को मिलेगा, ट्रस्ट जो खत्म सा हो गया है वो फिर से इंक्रीज होगा। इवन देखो अभी जीएसटी में काफ़ी सारा सुधार करना है, जैसे पेट्रोल, अब पेट्रोल डीजल ये जीएसटी के अंदर नहीं आते हैं, अल्कोहल जीएसटी के अंदर नहीं आता है, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो जीएसटी के अंदर नहीं आते हैं। तो कल को इनको भी जीएसटी के अंदर लाना है तो स्टेट और सेंटर के बीच में कोऑर्डिनेशन होना जरूरी है। अच्छा, अभी जीएसटी में स्ट्रक्चर भी काफ़ी खराब है, कितने टैक्स रेट्स हैं ये देखो, पाँच, बारह, अठारह, अट्ठाईस, इतने सारे तो टैक्स रेट्स हैं। जबकि शुरुआत में ये बोला गया था One Nation One Tax, काफ़ी कॉम्प्लेक्स टैक्स स्ट्रक्चर है। उसके बाद भी बहुत सारे आइटम्स को तो एग्जम्पशन दे रखी है जिन पे जीएसटी लगता ही नहीं है, और कई सारे प्रोडक्ट्स पे ज़्यादा लगता है। जैसे अपना ही देख लो, एक कोर्स आप लोग परचेज करते हो तो कितना जीएसटी देते हो, अठारह परसेंट। स्कूल फीस पे तो नहीं लगता, लेकिन इस प्रकार से कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी की जाती है तो अठारह परसेंट जीएसटी सरकार लेती है। ऐसो पे नहीं लेना चाहिए, थोड़ा ले लो, पाँच परसेंट ले लो आप, अठारह परसेंट काफ़ी ज़्यादा है। कई सारे रेट्स की वजह से ना, जो हमने टेक्सटाइल वाला आर्टिकल डिस्कस किया था आपको याद होगा, इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर भी पैदा हो जाता है। मतलब कि अगर आप इनपुट परचेज कर रहे हो, मतलब उस प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए रॉ मटेरियल परचेज कर रहे हो, तो, तो उन रॉ मटेरियल पे कम जीएसटी लगता है, लेकिन फाइनल प्रोडक्ट पे ज़्यादा जीएसटी लगता है। तो इसकी वजह से इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर इमर्ज होके आता है। वैसे आप में से कितने लोगों को ये समझ में आया कि मैंने उल्टा बोल दिया? हाँ उल्टा बोला ना। इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में जो रॉ मटेरियल है ना, इनपुट, उन पे ज़्यादा जीएसटी और जो फाइनल प्रोडक्ट है उन पे कम जीएसटी। पहले मैंने उल्टा बोला था, है ना। तो इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर में एक दिक्कत ये भी आती है कि जो हमारे देश के मैन्युफैक्चरर है ना, वो बोलते हैं कि हमें तो प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करने में दिक्कत आ रही है, रॉ मटेरियल पे इतना इतना जीएसटी लगता है और फाइनल प्रोडक्ट पे कम जीएसटी लगता है, चूंकि तो फिर फॉरेन कंपनीज वाले प्रोडक्ट हमारे देश में आसानी से बिक जाते हैं। इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर के कारण इनपुट क्लेम करने में भी दिक्कत आती है।
तो ये सारी प्रॉब्लम्स हैं, इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर करना है तो स्टेट्स के साथ कोऑर्डिनेशन जरूरी है। स्टेट्स अभी कोविड नाइन्टीन के समय में लोगों के भलाई के लिए काम कर रहे हैं, लोगों का लाइवलीहुड को ऊपर उठाने के लिए काम कर रहे हैं, इकोनॉमी को भी बूस्ट करना है। तो इस वजह से अब ये कंपनसेशन वाली जो स्कीम है ना, इसको पांच साल और के लिए एक्सटेंड कर देना चाहिए। अगर कर दिया जाता है तो अद्भुत कोऑपरेटिव फेडरलिज्म हमारे देश में देखने को मिलेगा और स्टेट और सेंटर जो हैं वो मिलकर काम कर सकेंगे और बहुत सारे इश्यूज पर, क्योंकि ट्रस्ट जो है वो कायम होगा दोनों के बीच में। तो ये हमने पूरा इशू डिस्कस किया जीएसटी से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने दो ही इश्यूज डिस्कस किए। Thank you, thank you very much for discussion.